परिजय सचिन अपने दोस्तों के साथ अपना जन्म दिन मना रहा है। उसकी माँ बच्चों के लिए आईस्क्रीम मगाना चाहती हैं। इसलिए वह उनकी संख्या गिन्ने में व्यस्त हैं। वो नहीं चाहती कि कोई भी बच्चा छूट जाए। बच्चों, आपने अभी देखा कि गिन्ने कैसे हमारी साहता करती है। इस सध्याय में आप गिन्ने के विशय में जानेंगे। आओ सीखें। एक से बीस तक गिन्ना। दस वस्तों के समोहों को गिन्ना। अंडों को गिन्ना। जहां अंडों से भरी एक टोकरी है. आओ, इसमें रखे अंडों को गिनते हैं. एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो और दस. टोकरी में दस अंडे हैं. यहां अंडों से भरी एक और टोकरी है. आओ, हम आगे गिनते हैं. ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंधरा, सोला, सतरा, अठारा, उन्नेस और बीस. हमारे पास कुल बीस अंडे हैं. आओ, खेलें. चड़ियों को गिने. और गिन कर सही गिनिती वाला बटन दबाएं. सेबूं को गिनना. आप अंडों को गिनना सीख चुके हैं. आओ, अब हम देखते हैं कि क्या आप प्लेट में रखे सेबूं को गिन सकते हैं? चौबीस और पच्चीस. प्लेट में पच्चीस सेब हैं. आओ, खेलें. मोतियों को गिने और गिन कर सही गिनिती वाला बटन दबाएं. संख्याओं का अक्षर विन्यास यानि स्पेलिंग. आओ, हम संख्याओं के अक्षर विन्यास को जाने. यहां कुछ चौकलेट हैं. आओ, हम इन्हें गिनते हैं और बकसे में इकठा करते हैं. यह पहली चौकलेट है. यह अब बकसे में जाती है. यह गई एक. यह है दूसरी. यह भी बकसे में जाती है. यह गई दो. यह गई तीन. गई चार. यह गई पाँच. गई छे. यह गई साथ. यह गई आठ. यह गई नौ. यह गई दस. यह गई ग्यारा. यह गई बारा. यह गई तेरा. यह गई चौधा. ये गई पंधरा, ये गई सोला, ये गई सत्रा, ये गई अठारा, ये गई उन्नीस और ये गई बीस दस के समो, पैंसिल के इस बंडल को देखो, इस बंडल में दस पैंसिले हैं, दस फस्तों का एक समो हूं दहाई कहलाता है यहाँ एक और बंडल है इसमें भी ऐसी ही दस पैंसिले हैं इस तरह हमारे पास दो दहाई हैं यहाँ पैंसिलों के कुछ और बंडल हैं हर एक बंडल में दस पैंसिले हैं आओ हम गिनते हैं तीन, चार, पांच इस तरह हमारे पास पांच दहाई हैं आओ खेलें, गिनिती करें और सही गिनिती वाला बठन दबाएं चित्र में कुल कितने दहाई हैं हमने क्या चर्चा की हम एक से गिनिती शुरू करते हैं दस वस्तूं का एक समोहू दहाई कहलाता है